Good morning every students students हमने आपको इससे पहले आपका जो चैप्टर नंबर सेवन है fair play यानी उचित नाटक का जो चैप्टर है पार्ट वन और पार्ट सेकंड आपको बताया है। और इससे थोड़ा सा आपको पूर्व में बता दूँ कि जब जो कि जुमन शेख और अलगू चौधरी जो गाँव में बड़े दोस्ती के लिए बड़े सम्मानित थे, इस पे हमने आपको पार्ट वन में आपको चर्चा इस पर की थी, इसका एक्सप्लेन आपके सामने किया था और उसके बाद पार्ट सेकंड में कैसे जुमन और उसकी चाची ने अपने मुकदमे का व्याख्यान किया आपस में, उस केस को कैसे सुलझाया। आज हम बात करते हैं पार्ट थर्ड की। तो स्टूडेंट्स, इसका जो पार्ट थर्ड है, <clears throat> ध्यान से सुनेंगे और इस वीडियो को ज़रूर देखिए और उसके बाद इस कहानी का, कहानी की थीम को ठीक प्रकार से समझिए। Student, days passed and as ill luck would have it Algu Chaudhary found himself in a tight spot. Students, यहाँ पर जो है दिन गुजरते गए, दिन बीतते गए और एंड माने और as ill luck would have it, और जैसे उसका भाग्य मानी जैसे उसका जो भाग्य मानी बुरा भाग्य कह सकते हैं। एक बोलते हैं कभी कभी आदमी के जीवन में कुछ ऐसा जीवन में आता है जब उसके बैड लक जिसे कह सकते हैं, माने एक बुरा भाग्य जो है उसके जीवन में आता है। ऐसी <clears throat> बुरा भाग्य चलता गया। Algu Chaudhary found himself in a tight spot. Algu Chaudhary ने जो है अपने आप को, हिमसेल्फ का मतलब होता है अपने आप को जो है इन मनी में अ टाइट स्पॉट मनी किस कहते हैं, एक कठिन स्थिति में, एक कठिन परिस्थिति में अपने आप को जो है पाया। One of his fine pair of the bullock dead, और उसने अपने एक शानदार जोड़ी, बैलों की एक जोड़ी में एक बैल उसका क्या हो जाता है, माने उसके बैलों की काफ़ी अच्छी जोड़ी में से एक बैल जो है मर गया। अब मरने के बाद जब उसके बैल जो है मर गया, and she sold other to the Shamju Shah, a cart driver of the village, और उसने वह एक गांव का बैल, बैलगाड़ी जो वाक था, साव को एक माह के बाद, मतलब उसे जो है उसने उसको जो है ही मने उसने सोल्ड मनी बेचा the other to the Samjhu Sahu को, उसने समझू साहू को बेचा, जो कि एक गाँव का क्या था, एक गाड़ीवान था, यानी बैलगाड़ी वाहक था। The understanding was that Sahu would pay the price of bullock in the month's time. और इस सहमति पर, इस अंडरस्टैंडिंग पर जो है उसने ये बैल का सौदा किया था कि साहू को <clears throat> एक माह का समय उसको दिया गया था, एक माह के एक माह के अंदर जो है उस बैल की कीमत को अदा करना होगा, ऐसा इस सहमति पर, इस समझ पर जो है उसने जो अंडरस्टैंडिंग जो बनाई थी, दोनों की जो सहमति बनी थी, इस एक माह के भीतर उसको जो है उसका बैल की कीमत जो अदा करनी होगी, ऐसा उनके बीच सौदा हुआ था। It so happened that the bullock dead within a month. It so happened, या ऐसा घटित हुआ कि the bullock dead within a month, मानी उसका बैल जो है एक माह के भीतर वो मर गया। जब उसने बैल खरीदे थे एक गाड़ीवान से, और उसके बाद वो बैल जो है क्या हो गया था, उसमें से एक जोड़ी की शानदार जोड़ी बैल की जो खरीदी थी उसमें से एक बैल की क्या हो जाती है, मृत्यु हो गई। तो <clears throat> एक माह के भीतर उसकी एक बैल की क्या हो जाती है, मृत्यु हो गई। Several months after the bullock's death, Algu reminded Sao of the reminded Sao of the money he hadn't yet paid. Sao got very annoyed. और इस बात को लेकर जब जो है अलगू को साव से पैसे लेने थे तो वह इस प्रकार से several months after the bullock's death, माने बैल के मरने के पश्चात कई महीने महीने जो है बाद जो है अलगू ने जो है क्या किया, अलगू को साव से पैसे लेने थे। अलगू को साव से क्या करना था, पैसे लेने थे, और उसने अभी तक वो अदा नहीं किया था। साव गॉट वेरी एनॉयड, और वह गुस्से में था। Sao got very annoyed. I can't pay you a penny for he wretched beast you sold me.
और कहता है कि आपने जो है वो जो अवागन, अवागा जो है, जो एक दैन्य स्थिति में जो जानवर था, वो उसका बैल ले जाकर एक महीने के इस्तेमाल करने को कहता है और कहता है I can't pay you a penny for wretched beast you sold me. मैं उस अवागन जानवर का मतलब पैसा अदा नहीं कर सकता हूँ, मनी उसका रकम मैं अदा नहीं कर सकता हूँ जो आपने मुझे बेचा था। He brought us nothing but ruin, क्योंकि I have he brought, उसने मुझे अभी तक कुछ नहीं मैंने उससे लिया उस, परंतु वो मेरे लिए क्या था, एक बर्बादी का वो था। ऐसा वो बातें जो है, इस प्रकार की बातें वो क्या करता है, उससे करता है। Use it for a month and then I have a bullock, जो मेरे पास एक बैल है, use it for a month, आप इसे एक महीने के लिए इसका उपयोग कर सकते हैं। एंड then return it, और फिर आपको इसे वापस, मुझे वापस करना होगा। No money for the dead bullock, मैं उस मरे हुए बैल का पैसा नहीं अदा कर सकता हूँ। He said angrily, उसने क्रोधित होकर कहा, गुस्से में कहा। Algu decided to refer the case to the panchayat, और अलगू ने जो है उस मामले को पंचायत में ले जाना, उस मामले को पंचायत में ले जाने का फैसला लिया, यानी निर्णय किया। For a second time in a few months preparation for holding the panchayat were made and both of the parties started meeting people seeking their support. और सेकंड टाइम के लिए जो है कुछ महीनों के पश्चात दूसरा जो है सेकंड टाइम, दूसरी बार के लिए दोबारा जो है एक तैयारी हुई, preparations for the holding of the panchayat, panchayat बैठने की, पंचायत बुलाने की एक तैयारी चली। एंड बोथ द पार्टीज, और दोनों जो है अपने, आ, अपने में जो है दोनों जो है एक दूसरे का सपोर्ट, एक दूसरे का सहारा, दोनों पक्ष वाले जो है उन्होंने अपने तलाशने शुरू किए, लोगों को अपना सहारा तलाशने की जो है प्रारंभ किया, started meeting people. Again The panchayat was held under the old banyan tree और वो पंचायत जो है उसी पुराने बरगद के पेड़ के नीचे हुई थी, जहाँ पहले वाली जो पंचायत जब जुमन शेख और और उसकी चाची के बीच का मामला था, उसी पंचायत, वो उसी पुराने बरगद के पेड़ के पीछ नीचे जो है वो पंचायत बुलाई गई थी। अलगू स्टूड अप, अलगू खड़ा हुआ एंड सेड और कहा, the voice of the panch is the voice of the God. माने पंच की आवाज़ ईश्वर की आवाज़ होती है, ऐसी ऐसा जो है अलगू ने कहा, क्योंकि यही बात जो है जुमन से खड़े होकर उसने भी कहा था कि the voice of the panch is the voice of God. Let Sahu nominate the head panch. आए साहु अपना नाम पेश करें, मुख्य पंच के रूप में नाम पेश करें। I will abide by his decision, मैं उनके डिसीजन का सम्मान करूँगा, उनके डिसीजन को स्वीकार करूँगा, ऐसा उसने कहा। Sahu Sahu saw his chance and propose the name of Juman. Sahu ने देखा, साव ने अपना मौका देखा, मैंने उसने अपना अवसर देखा और propose the name of समझ वो जुमन, और उसने जो है जुमन का नाम पेश किया, उनको जो है जुमन का नाम प्रपोज किया। अलगूज हार्ट सैंक, और अलगू जो है गहरे सोच में डूब गया। एंड ही टर्न पेल, और वो उसका चेहरा जो है एकदम पीला पड़ने लगा। उसको ये मालूम पड़ा कि अब जो है जुमन एक जो है, क्योंकि जुमन का मामला जो मैंने वो किया था उस समय अलगू अलगू चौधरी को जो है मुख्य पंच के रूप में, हेड पंच के रूप में जो है उसको नियुक्त किया गया था। और अब जो है साव ने जो है समझ साव ने जो है जुमन का नाम प्रपोज कर दिया है हेड पंच के रूप में। तो अलगू को बड़ा इस, जैसे ही अलगू के सामने इस बात को जो है साहू ने पेश किया तो अलगू जो है एकदम गहरे सोच में डूब गया। But what could he do, परंतु वह क्या कर सकता था, क्योंकि ये तो बात सत्य है, the voice of panch is the voice of God, और इसके अकॉर्डिंग ही वो केवल और केवल न्याय करता होता, और न्याय जो पंच की आवाज़ होती है वो ईश्वर की आवाज़ कहलाती है। और इसमें उसको जो है कोई भी निर्णय इस प्रकार से वो करना है कि उसमें कोई किसी प्रकार का माने किसी प्रकार से चाहे दोस्ती हो चाहे दुश्मन हो, उसके लिए दोनों इक्वल होते हैं, जो मुख्य पंच होता है और न्याय करता होता है। तो आइए अगेन, The moment Jumman became head panch और थोड़े क्षण के लिए जुमन जो है मुख्य पंच बना। ही रियलाइज्ड his responsibility उसने अपनी ज़िम्मेदारी महसूस की। एज अ जज एक न्याय के रूप में, एक जज के रूप में। And the dignity of his office उसने अपने उस माने ऑफ़िस का, अपने कार्यालय की मानता को कायम रखा, डिग्निटी में गौरवान्वित किया। उसने उस दफ्तर का वो अपने आप में गौरवान्वित महसूस की। जब वो एक जज की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है, उसको महसूस हुआ। कुड ही वह जो कर सकता था सीटेड इन हाई प्लेस जब उसको ऊँचे स्थान पर आ, उसको बैठने का अवसर मिला। Have his revenge now अब वह अपना बदला लेता या न लेता, क्योंकि उसे पता था कि ये बदला लेना कोई सरल बात नहीं, क्योंकि उसको उस चेयर पे बैठने के बाद उसके मन में जो विचार आया, उससे उसको प्रतीत होता है कि ये चीज़ें कोई सामान्य चीज़ नहीं कि मैं उसका रिवेंज करूँ वेंडिक्टिव लूँ। ही थॉट एंड थॉट उसने विचार किया, उसने विचार करता गया, उसने जो सोचा मन में कि ऐसा हो सकता है, नहीं हो सकता, ऐसा विचार करता गया एंड थॉट और सोचा। नो नहीं we must not allow his personal feelings to come in the way of speaking the truth and doing justice. मुझे अपने पर्सनल भावनाओं में मैंने किसी प्रकार का कि मुझे अपने व्यक्तिगत भावनाओं को लाने की सच्चाई के मार्ग पर बोलने ये सच्चाई के रास्ते पर उनको अपनी पर्सनल जो भावनाएँ हैं एक किसी के भी प्रति वो लाने की अनुमति नहीं है। ऐसा उसने विचार किया, सोचा मन में। एंड डूइंग जस्टिस और मुझे न्याय करना है, न्याय देना है। क्योंकि जब आदमी इस प्रकार से एक ज़िम्मेदारी संभालता है तो उसको जो है जब पंचायत बिठाई गई थी और साव को मुख्य पंच नाम, नामांकित करने को कहा गया तो साव ने जुमन के नाम का जब प्रस्ताव रखा तो अलगू का चेहरा एकदम फीका पड़ गया था। तो जुमन मुख्य पंच बना और उसने निर्णय, निर्णायक पद की जो है और कार्यालय की ज़िम्मेदारी निभाई और उसने न्याय करते वक्त अपनी व्यक्तिगत भावनाओं के बीच में नहीं आने दिया, क्योंकि व्यक्तिगत भावनाएँ जो होती है उसको अपने बीच में नहीं आने दिया। तो both Algu and Sao stated their cases. Algu और साव दोनों ने जो है अपना अपना पक्ष सुनाया, अपने मामले रखे और उन दोनों की बातों का प्रति परीक्षण किया गया। They were cross examined. उन्होंने आपस में एक दूसरे ने अपने मामले का आपस में सवाल जवाब किया। And the case was considered deeply. और जुमन ने उस मामले को बड़े गहनता से उस मामले को समझा, सुना। Then then Juman stood up and announced. फिर जुमन खड़ा हुआ और जुमन ने घोषित किया कि साहब को अलगू के पैसे देने चाहिए। इस प्रकार से it is our opinion, हमारी राय में यह है कि Sao should pay Algu the price of bullock. अब वो कहता है कि शाह को अलगू के पैसे देने चाहिए क्योंकि when Sao bought the bullock, क्योंकि खरीदारी के समय बैल स्वस्थ था। It suffered from the no disability of disease, क्योंकि उस समय जो है किसी प्रकार से वो बीमार नहीं था जब उसके घर में था और जब वो खरीदा था। तो बैल की मृत्यु की ज़िम्मेदारी अलगू की नहीं है। ऐसी बात जब वो निर्णय सुनाता है, Algu can not be blamed for it, Algu इसके लिए दोषी नहीं हो सकता है। और अलगू ने जुमन के इस फैसले का जब तारीफ की, Algu could not contain his feeling, Algu अपनी भावनाओं को नहीं रख सकता था। ही स्टूड अप, वह खड़ा हुआ, and said loudly over and over again, और वह खड़ा हुआ और जोर से चिल्लाने लगा, कहने लगा, बार बार ये बात कहने लगा, victory to the panchayat, panchayat की विजय हो, पंचायत की विजय हो, दिस इज जस्टिस, मानी यही न्याय है। इस प्रकार से बार बार वो जो है इस प्रकार से जोर जोर से कहने लग गए, victory to the panchayat, this is justice, यही न्याय है। God lives in the voice of the panch, और कहता है पंच की आवाज़ में ईश्वर की आवाज़ होती है, ईश्वर की आवाज़ रहती है, ऐसा जो है अलगू कहता है। Soon after Juman came to Algu, embraced him, और शीघ्र ही बाद जैसे ही फैसला आया, जुमन ने अपना मुख्य पंच के रूप में फैसला सुनाया और उसके शीघ्र ही पश्चात जुमन केम टू अलगू, जुमन जो है अलगू के पास आया, एम्ब्रेस हिम एंड सेड, उसने उसे अपने गले लगाए और कहा, सिंस द लास्ट पंचायत, क्योंकि पिछली पंचायत से मैं, पिछली पंचायत से I had become your enemy, मैं तुम्हारा दुश्मन बन गया था। आज टुडे आई रियलाइज्ड, आज मैंने महसूस किया कि what is meant to be a panch, आज मैंने महसूस किया कि एक पंच का मतलब क्या होता है, इसका मुझे आज आभास हुआ। A panch has no friend nor enemy, एक पंच ना तो कोई दोस्ती जानता है और ना कोई दुश्मन को पहचानता है, उसके लिए दोनों इक्वल है, दोनों बराबर है, दोस्ती हो या दुश्मन हो। ही नोज ओनली जस्टिस, वह तो केवल और केवल ये जानता है, न्याय करना जानता है। Let no one deviate from the path of the justice, आओ हमें कोई इस प्रकार के न्याय के मार्ग से कभी विचलित नहीं होना चाहिए, किसी को भी कभी न्याय के मार्ग से नहीं भागना चाहिए, न्याय के मार्ग से नहीं विचलित होना चाहिए। एंड ट्रूथ फॉर फ्रेंडशिप और इनिमिटी, इनिमिटी और एक दोस्ती के लिए और दुश्मन के लिए यह सत्य बात है, क्योंकि वो न्याय के मार्ग का पर ही चलना चाहिए। अलगू एम्ब्रेस his friend, Algu ने अपने मित्र को गले लगाया।
एंड वेप्ट और रोया and his tears washed away all the dirty misunderstanding between them और उनके बीच में वो आँसू जो है, उसने उसके जो आँसू साफ़ किए और उनके बीच में जो एक बिटवीन देम मिसअंडरस्टैंडिंग जो गलतफहमी का जो एक गंदगी उनके बीच में थी, उनके आँसू को उसने जो है धोया। और इस प्रकार से उनके जो है आपस में जो है गले लगाने का और उसको जो भटक गया था, उस रास्ते से न्याय के मार्ग से जो भटक गए थे और जो उनके बीच में जो गलतफहमी, आपस गलतफहमी के जो शिकार हुए थे, उसके आँसू को उसने जो है साफ़ किया। तो विद्यार्थियों, आपको एक कहानी कैसी लगी? क्योंकि ये उचित खेल का एक वो है, नाटक है और बहुत ही आपस में एक दोस्ती के बंधन, जो अटूट बंधन होता है, उस दोस्ती का एक हमें इस कहानी से शिक्षा मिलती है कि कभी भी हम अगर आपस में दोस्ती रहते हैं, दोस्ती का जो बंधन होता है वो अटूट होता है और उस दोस्ती के बंधन में कभी भी अंडरस्टैंडिंग किसी प्रकार की मिसअंडरस्टैंडिंग नहीं होनी चाहिए, गलतफहमी नहीं होनी चाहिए। एक दूसरे पर भरोसा और विश्वास कायम रखना चाहिए, जिसमें कि एक दूसरे के बीच दूरी ना बढ़ सके। तो स्टूडेंट, आपको इसमें से कुछ क्वेश्चन आंसर, क्योंकि मैंने डिफ़िकल्ट वर्ड आपको भेजा था, वो आपने फेयर कॉपी पे किया होगा। और इसके बाद आपको इस चैप्टर के जो क्वेश्चन आंसर है, वो आप इसको फेयर कॉपी पे कर लेंगे। आज के लिए इतना।